नमस्कार दोस्तों, आपका बहुत बहुत स्वागत है मेरे YouTube चैनल पे। दोस्तों आज का वीडियो मर्दों के लिए काफ़ी खास होने वाला है, क्योंकि दोस्तों आपने कभी ना कभी Testosterone के बारे में ज़रूर से सुना होगा और ये वो हार्मोन है जो आपकी मसल्स, आपकी फिजिकल स्ट्रेंथ और सेक्स ड्राइव को कंट्रोल करता है। लेकिन उम्र के साथ साथ या फिर लाइफस्टाइल की वजह से इस Testosterone के लेवल में कमी होने लगती है। तो अब सवाल ये उठता है कि Testosterone को आखिर नेचुरल रूप से कैसे बढ़ाया जाए, how to increase testosterone level naturally. तो दोस्तों इसका जवाब है हमारा खान पान, हमारी डाइट। जी हाँ, आप जो खाते हैं उसका सीधा असर आपके Testosterone पर पड़ता है। तो इस वीडियो में मैं आपको ऐसे लाजवाब फूड्स के बारे में बताऊंगा जो आपके Testosterone को बूस्ट करने में मदद करेंगे। तो दोस्तों रहिए तैयार कुछ नया सीखने के लिए। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर सुनील पाटीदार और जैसा कि हम अपने YouTube चैनल के माध्यम से सेक्स और सेक्स से जुड़ी समस्याओं को ठीक करने के लिए कुछ सॉल्यूशन आपके लिए लाते रहते हैं, वैसे ही आज हम जानेंगे कुछ उन नेचुरल फूड्स के बारे में जिन्हें खाकर आप अपने Testosterone लेवल को हाई कर सकते हैं और वो भी हमेशा हमेशा के लिए। दोस्तों Testosterone हमारी बॉडी में पाया जाने वाला एक एनाबॉलिक स्टेरॉइड है और ये एक सेक्सुअल हार्मोन है जो कि मेल्स और फीमेल्स दोनों में ये पाया जाता है। मेल्स में इसका जो प्रोडक्शन है वो टेस्टिकल्स के द्वारा किया जाता है और फीमेल्स में इसका प्रोडक्शन जो है दोस्तों ओवरी के द्वारा किया जाता है। मेल्स में Testosterone मेल रिप्रोडक्टिव टिश्यू को डेवलप करने में सहायक होता है, यानी कि टेस्टिस और प्रोस्टेट ग्लैंड की डेवलपमेंट में ये मदद करता है। इसके अलावा जो सेकेंडरी सेक्सुअल कैरेक्टर्स हैं इनके डेवलपमेंट में Testosterone का महत्वपूर्ण रोल होता है, यानी कि पुरुषों में दाढ़ी मूछों का आना, उनकी आवाज़ में भारीपन आना, मसल मास का बढ़ जाना और जनरल वेलबींग की कंडीशन डेवलप होना, ये सारे काम दोस्तों Testosterone के होते हैं। इसके अलावा पुरुषों में जो ऑस्टियोपोरोसिस है उसको होने से ये रोकता है, जिसके कारण उनकी हड्डियां मजबूत हो जाती हैं और उनका जो बोन मास होता है दोस्तों वो महिलाओं की अपेक्षा ज़्यादा होता है। तो चलिए बिना देरी किए जानते हैं उन सुपर फूड्स के बारे में जिन्हें यूज़ करके आप अपने Testosterone को नेचुरली बढ़ा सकते हैं। तो इस लिस्ट में सबसे ऊपर है हरी पत्तेदार सब्जियां, ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स। इसके बाद है अंडे, नट्स, सीड्स, दालें हैं, इसमें फलियां हैं, हेल्दी फैट्स है और विटामिन जिंक, कुछ विटामिन डी से रिच फूड और जिंक से रिच फूड हम देखेंगे, और फैटी फिश। हर एक फूड के बारे में हम थोड़ा डिटेल में अब जान लेते हैं कि आखिर Testosterone को बढ़ाने में कैसे मदद करते हैं, उन सभी को समझते हैं दोस्तों।
सबसे पहले देखते हैं हरी पत्तेदार सब्जियां, जैसे कि पालक है, सरसों का साग है, केल है। ये Testosterone को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। इनमें जो है मैग्नीशियम भरपूर मात्रा में होता है, जो कि Testosterone को बाइंडिंग ग्लोबुलिन यानी कि एच एस बी जी से बाइंड करने से रोकता है, जिससे कि फ्री जो Testosterone है वो उसका लेवल बढ़ता है, जो कि पुरुषों की हेल्थ के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। हरी पत्तेदार सब्जियां Testosterone को बढ़ाने में मदद करती हैं, क्योंकि इनमें पाया जाने वाला जो मैग्नीशियम है वो Testosterone को बाइंडिंग ग्लोबुलिन एच एस बी जी से बांधने से रोकता है, जिससे कि फ्री रेडिकल जो फ्री Testosterone है इसकी मात्रा बढ़ती है। फिर इसमें जो विटामिन के होता है वो विटामिन जो है वो टेस्टिस में Testosterone के प्रोडक्शन को बढ़ाने में मदद करता है। फिर इसमें होता है फोलेट्स, जो कि Testosterone के प्रोडक्शन के लिए एक आवश्यक विटामिन बी होता है, इसके जिसकी इसमें पाया जाता है। इसके अलावा हरी पत्तेदार जो सब्जियां हैं वो एंटीऑक्सीडेंट से भरपूर होती हैं, जो Testosterone को नुकसान से बचाने में मदद करती है। हरी पत्तेदार सब्जियां Testosterone को बढ़ाने के अलावा भी कई सारे हेल्थ बेनिफिट हमें देती है, जैसे क्या क्या कि हड्डियों को ये मजबूत बनाती हैं, हमारी हार्ट हेल्थ में सुधार करती हैं, ब्लड प्रेशर को ये कंट्रोल में रखती हैं। और हरी पत्तेदार जो सब्जियां हैं वो पोटेशियम से भरपूर होती हैं, जो कि ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने में मदद करती है। दोस्तों, हरी पत्तेदार सब्जियों से हमारा डाइजेशन भी बेहतर होता है और फाइबर से तो ये भरपूर होती ही हैं, जो कि हमारे डाइजेशन की प्रक्रिया को बेहतर बनाती है। तो ये सारी चीज़ें दोस्तों आपके सेक्सुअल फंक्शन के लिए बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होती है। इसीलिए आपको जो हरी पत्तेदार सब्जियां हैं उनको अपने आहार में ज़रूर से शामिल करना है। आप इसे सलाद के रूप में, आप इसे सूप के रूप में, या फिर आप इन हरी पत्तेदार सब्जियों को सिंपली सब्जी के रूप में पकाकर खा सकते हैं। तो हरी पत्तेदार सब्जियां जो है वो Testosterone को बढ़ाती हैं, पुरुषों की सेक्सुअल हेल्थ को बेहतर बनाने के लिए शानदार तरीका यह होती है। इन सब्जियों को अपनी डाइट में रेगुलर शामिल करने से कई सारे हेल्थ बेनिफिट आपको मिल सकते हैं। दोस्तों, फिर आते हैं कि अंडे। अंडे प्रोटीन और विटामिन डी का एक बेहतरीन सोर्स है। प्रोटीन Testosterone प्रोडक्शन में बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है। विटामिन डी टेस्टिस को सपोर्ट करता है और अंडे में मौजूद जो कोलेस्ट्रॉल है वो भी Testosterone के प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी होता है। तीसरा है मेवे और बीज। ये Testosterone को बढ़ाने के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। बादाम, अखरोट और चिया सीड जैसे मेवे और बीज zinc, omega three fatty acid और विटामिन ई से भरपूर होते हैं। तो ये सभी जो न्यूट्रिएंट है ये Testosterone प्रोडक्शन और उसके लेवल को बढ़ाने में मदद करते हैं। मेवे और बीज Testosterone को बढ़ाने में कैसे मदद करते हैं? क्योंकि इनमें होता है जिंक। जिंक Testosterone के प्रोडक्शन के लिए एक नेसेसरी और एक इम्पोर्टेंट मिनरल होता है। यह टेस्टिस में Testosterone के प्रोडक्शन को बढ़ाने में मदद करता है।
और omega three fatty acid testosterone के प्रोडक्शन को बढ़ाने और Testosterone को बाइंडिंग ग्लोबिन एस एच बी जी से बांधने से रोकने में मदद करता है दोस्तों। और इसमें जो मौजूद है विटामिन ई एक एंटीऑक्सीडेंट है जो कि टेस्टिस को नुकसान से बचाने में मदद करता है। आप मेवे और बीज को अपने नाश्ते में शामिल कर सकते हैं। ये Testosterone को बढ़ाने, पुरुषों की सेक्सुअल हेल्थ को बेहतर बनाने के लिए एक शानदार तरीका ये होता है। दोस्तों, इन फूड्स को अपने आहार में रेगुलर शामिल करने से आपको और भी कई सारे हेल्थ बेनिफिट भी मिल सकते हैं। चलिए, इसके बाद आती है हमारी दालें और फलियां। दालें और फलियां प्रोटीन, जिंक और फाइबर का एक अच्छा सोर्स मानी जाती हैं। प्रोटीन अगेन Testosterone प्रोडक्शन के लिए ज़रूरी होता है, जिंक भी Testosterone के प्रोडक्शन में हेल्प करता है और जो फाइबर है वो Testosterone लेवल को कम करने वाले जो एंड्रोजन है उसको कम करने में मदद करते हैं। दोस्तों, इन सभी के लिए अलावा आपको लेना है कुछ हेल्दी फैट्स जैसे कि जैतून का तेल, एवोकाडो का तेल और नट्स जैसे कि हेल्दी फैट्स आपको लेना है, जिससे कि आपके जो ये आपके टेस्टिकल्स को सपोर्ट करते हैं और Testosterone को बाइंडिंग ग्लोबुलिन एच एस बी जी से बांधने से रोकते हैं। एक ऐसा मिनरल जो कि Testosterone प्रोडक्शन के लिए बहुत ही ज़्यादा खास है वह है दोस्तों जिंक। और जिंक से भरपूर फूड्स जैसे कि शीप है, आपका ऑयस्टर है, रेड मीट है और बीन्स है, जो कि जिंक से भरपूर होते हैं और जो कि Testosterone प्रोडक्शन के लेवल को बढ़ाने में मदद करते हैं। जिंक टेस्टिस को सपोर्ट करता है, टेस्टिकल्स को सपोर्ट करता है। नेक्स्ट आपको लेना है विटामिन डी से रिच फूड। दोस्तों, Testosterone प्रोडक्शन के लिए जो सबसे इम्पोर्टेंट विटामिन है वह है vitamin D. Vitamin D rich food जैसे कि सालमन है, टूना है, अंडे और विटामिन डी से भरपूर फूड्स Testosterone प्रोडक्शन और उसके लेवल को बढ़ाने में मदद करते हैं। विटामिन डी टेस्टिस को सपोर्ट करता है और Testosterone प्रोडक्शन के लिए ये बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी भी होता है। दोस्तों, यदि आप नॉन वेजिटेरियन हैं तो आप जो फैटी फिश है जैसे कि सालमन, टूना और जैसी जो फैटी फिश है इनको आप यूज़ कर सकते हैं। और ये जो विटामिन है विटामिन डी, जिंक और ओमेगा थ्री फैटी एसिड से ये भरपूर होती है और ये सभी न्यूट्रिएंट Testosterone के प्रोडक्शन के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होते हैं। विटामिन डी Testosterone बनाने वाले टेस्टिकल टिश्यूज़ को सपोर्ट करते हैं और जिंक से फ्री Testosterone की मात्रा बढ़ती है। ओमेगा थ्री फैटी एसिड इन्फ्लेमेशन को कम करता है जो कि Testosterone लेवल को कम कर सकता है। दोस्तों दोस्तों Testosterone पुरुषों में एक महत्वपूर्ण हार्मोन है। यह पुरुषों की मांसपेशियां, उनकी हड्डियां, सेक्स ड्राइव को ये कंट्रोल करता है। तो Testosterone लेवल कम होने से कई सारी स्वास्थ्य समस्याएं आ सकती हैं, जैसे कि थकान, कमजोरी, कम सेक्स ड्राइव और Testosterone लेवल को नेचुरल रूप से बढ़ाने के कई सारे तरीके हैं, जिनमें कि खान पान है, वर्कआउट है और नींद शामिल है। दोस्तों, Testosterone लेवल को नेचुरल रूप से बढ़ाने के लिए आप कुछ और चीज़ें भी कर सकते हैं। क्या क्या कि अपने आहार में आप Testosterone बढ़ाने वाले जो ये मैंने फूड्स बताए इन्हें शामिल करें। नियमित रूप से एक्सरसाइज करें, खासकर कि वेट ट्रेनिंग आप लें, पर्याप्त मात्रा में नींद लें, तनाव को कम करें और धूम्रपान और शराब से बचें। दोस्तों, Testosterone पुरुषों के लिए एक महत्वपूर्ण हार्मोन होता है। Testosterone लेवल को प्राकृतिक रूप से बढ़ाने के लिए आप इन गाइडलाइन को ज़रूर से फॉलो कर सकते हैं और इससे आप अपने Testosterone लेवल को बढ़ा सकते हैं। इवन आप अपनी ओवरऑल हेल्थ और वेलबींग में भी आप सुधार कर सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूँ कि अब आप जान गए हैं कि Testosterone क्या है, कैसे इसको बढ़ाया जा सकता है। और दोस्तों, मुझे बिल्कुल पूरी उम्मीद है कि आपको ये वीडियो ज़रूर ज़रूर से पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो हेल्पफुल लगा है तो इसे प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें और यदि आपका कोई सवाल है, आप हमसे पूछना चाहते हैं तो हमें ज़रूर से कमेंट्स करें। दोस्तों, मैं आपके सवालों का जवाब देने के लिए पूरी कोशिश करूंगा। मिलते हैं दोस्तों जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।